Hello friends, welcome to EduHub online classes. मैं हूं जयंत। आज हम दोस्तों ग्राम सेवक भर्ती के अंदर negative marking होगी या नहीं, इस विषय पर चर्चा करेंगे। दोस्तों मेरे पास आप लोगों के कमेंट आए, व्हाट्सएप आ रहे हैं और कॉल भी आ रहे हैं कि सर बताइए कि इसके ऊपर आपकी क्या राय है। तो फ्रेंड्स, मैं कभी भी किसी भी स्टूडेंट को गलत और गुमराह नहीं करूंगा। बहुत ध्यान से पूरा वीडियो देखोगे तो आपको एक एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा। देखो दोस्तों, ये gram vikas adhikari का प्री एग्जाम है, ठीक है, और साफ-साफ लिखा गया है 100 नंबर का आपका पेपर होगा, 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा। और दोस्तों आप देख सकते हो यही सेम सिलेबस आपका मेंस के अंदर भी सेम रहने वाला है, मतलब कि यही सिलेबस प्री और मेंस दोनों एग्जाम के लिए रहेगा। उसी के साथ ये बात भी कर दी है इन्होंने कि प्री एग्जाम से 15% तक हम कैंडिडेट को बुला सकते हैं, यानी कि वो 5% भी हो सकता है, वो 2% भी हो सकता है, वो 10% भी हो सकता है। उस पर भी इन्होंने जो है क्लियर नहीं किया है, कहीं पर भी कोई भी चीज को ये क्लियर नहीं कर रहे हैं। negative marking की बात करें तो दोस्तों एक आपने पहले एग्जाम दिया है स्टेनोग्राफर का, उसके अंदर भी जब पहला सिलेबस आया था स्टेनो का, उसके अंदर साफ-साफ मेंशन था कि आपकी negative marking होगी। लेकिन जब रिवाइज्ड सिलेबस आया स्टेनोग्राफर का तो उसमें से negative marking का पॉइंट ही हटाया गया था। तो दोस्तों इसमें अगर सिलेबस में लिखा नहीं गया है कि आपकी negative marking होगी तो आप मान के चलो gram vikas adhikari के अंदर आपकी negative marking नहीं हो सकती है। लेकिन एग्जाम जब देने जाओ आप, तब आपको, तब आपको जो क्वेश्चन पेपर होगा, जब आपकी जो ओ एम आर सीट होगी, क्वेश्चन पेपर के अंदर साफ-साफ लिखा हुआ रहेगा कि आपकी negative marking होनी है या नहीं है, और उसी को ही फाइनल माना जाएगा। ये मेरी बात ध्यान रखना दोस्तों, आपको जो आपकी, अ, जो क्वेश्चन पेपर आएगा उसी के आधार पर ही डिसीजन लेना है। और हंड्रेड एंड, अम, आप मान के चलो 100 में से 90% चांसेस यही है कि आपकी negative marking नहीं होगी gram vikas adhikari के प्री एग्जाम की। ये बात मैं आज आपको बोल रहा हूँ, वीडियो रिकॉर्डेड है, आप एग्जाम देने जाओगे तब आप इस बात की जांच कर लेना, आपकी negative marking होने के चांसेस कम है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके क्या फायदा होता है और क्या नुकसान होता है। दोस्तों negative marking होना मैं मानता हूं कंपटीशन एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि क्या होता है दोस्तों, आपके जो है gram vikas adhikari के अंदर 100 नंबर का एग्जाम होगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अटेंड तभी कर पाओगे जब आपकी negative marking नहीं हो। लेकिन अगर आपके पास negative marking है तो आप केवल उन्हीं पर्सन को करोगे जो आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से आते हैं। तो मैं चाहता हूं दोस्तों negative marking हो, लेकिन अभी नोटिफिकेशन के अंदर ऐसा कोई स्पष्ट नहीं किया गया है। इस नोटिफिकेशन से, इस सिलेबस से हमें यही लगता है कि आपकी negative marking नहीं होगी एग्जाम के अंदर। फिर जैसे ही कोई अपडेट आएगा मैं आपको इसी चैनल के माध्यम से अपडेट करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, have a nice day, bye bye.